The ultimate world में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो दोस्तों, अभी बहुत ही एक इंटरेस्टिंग खबर आई है Pakistan की ओर से। जी हाँ दोस्तों, pakistan army के जनरल ने ये बयान दिया है कि 9 तारीख को Pakistan में एक विस्फोट हुआ है, एक Missile आके गिरी है। उस Missile ने 4-5 घर भी तबाह कर दिए हैं, एक गाड़ी भी उड़ गई है, काफ़ी नुकसान हुआ है, ह्यूमन लाइफ का कोई नुकसान नहीं हुआ है। इसको लेके 9 तारीख को एक वीडियो भी बनाई थी एक पाकिस्तानी नागरिक ने आ, कि देखिए यहाँ से एक Missile उड़ती हुई आई है, एक प्लेन गया है, उस प्लेन से एक Missile गिरी है और वो आ, Missile ने ज़मीन पे अटैक किया है, जिसकी वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है। ठीक उसके एक दिन बाद 10 तारीख को pakistan army का बयान आया है कि हाँ सही बात है, एक Missile उड़ती हुई आई है, गिरी है और वो Missile गिरी है इंडिया ने। pakistan army का दावा है कि इंडिया के सिरसा में Missile की टेस्टिंग चल रही थी, वो मिसफायर किया, वो जो Missile था वो मिसफायर हुआ, उसकी जगह बदली और वो Pakistan के 124 किलोमीटर दूर आके गिर गई। पंजाब जो उनका स्टेट है, प्रोविंस है, वहाँ पे आके गिरा। अब दोस्तों सोचने वाली बात यह है कि Pakistan में एक Missile आके गिरा, वो भी इंडिया का, और Pakistan ने ये एक दिन बाद कंफर्म किया। ऑब्वियसली अगर आपके देश पे कोई Missile आके गिरता है तो आपको 2-3 घंटे में ही पता हो जाना चाहिए कि Missile कहाँ से आया, किसने ये Missile गिरा और क्या हुआ। पर दोस्तों pakistan army ने एक दिन बाद बयान दिया। जो वहाँ के नागरिक थे जिन्होंने वीडियो बनाया, उन्होंने बोला कोई प्लेन गया ऊपर से और वहाँ से वो गिरा, Missile गिरा। pakistan army बोल रही है कि Missile मिसफायर हुआ है सिरसा से इंडिया के। किसकी बात सच है पता नहीं। सेकेंड थिंग, अगर इंडिया टेस्टिंग कर रही थी किसी Missile की तो इंडिया Pakistan के बीच एक ट्रीटी है जिसमें कि अगर आप Missile टेस्टिंग कर रहे हैं कोई, तो आपको एटलीस्ट टेस्टिंग के 3 दिन पहले अपने पड़ोसी देश, यानी अगर Pakistan कर रही है तो Pakistan इंडिया को, अगर इंडिया कर रही है तो इंडिया Pakistan को बताना पड़ेगा कि हम Missile टेस्टिंग कर रहे हैं इस दिन। ऐसा भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आया, इंडिया ने ऐसा कुछ नहीं कहा कि हम Missile टेस्टिंग कर रहे हैं। और अगर चलो 0.01% हमने मान लिया इंडिया ने Missile टेस्टिंग की, वो मिसफायर कर गया और Pakistan के सीमा के अंदर घुस गया, तो क्या Pakistan का एयर डिफेंस सिस्टम इतना कमज़ोर है कि Missile पकड़ भी नहीं पाया और उसको डिस्ट्रॉय भी नहीं कर पाया? दरअसल Pakistan का कहना है कि हो सकता है ब्रह्मोस Missile की टेस्टिंग हो रही हो, ब्रह्मोस Missile आके गिरा हो, क्योंकि जो आ, जो Missile गिरी है वहाँ पे उसका जो हेड है वो काफ़ी ज़्यादा ब्रह्मोस Missile से मिलता जुलता है। तो दोस्तों आप सोचिए, अगर ब्रह्मोस Missile इतना खतरनाक Missile है, वो अगर गिरेगा तो क्या खाली चार पांच घर ही डिस्ट्रॉय होंगे? Pakistan को आधा आधी जगह पूरी वो उड़ जाती, जो शहर था उसकी, जो गांव था जो भी था उसका आधा शहर उड़ जाता अगर ब्रह्मोस Missile आके वहाँ पे गिरता तो। तो इस दावे में भी Pakistan के दम लग नहीं रहा कि ब्रह्मोस Missile आके गिरा होगा। टेस्टिंग अगर होती, इंडिया अगर टेस्ट कर रही होती वहाँ पे Missile, तो इंडियन गवर्नमेंट को पता होगा, indian army को पता होगा, इंडियन डिफेंस को पता होगा। उनका कोई बयान नहीं आया अभी तक। दो दिन हो गए इस इंसिडेंट को, ग्यारह तारीख है आज, नौ तारीख को हुआ था। नौ तारीख के एक दिन बाद दस तारीख को Pakistan ने बयान दिया और इंडिया का अभी तक कोई बयान नहीं आया है। ऊपर से ये बात भी शक पैदा करती है कि वहाँ के जो नागरिक है वो कह रहे हैं प्लेन से आके एक Missile यहाँ पे गिरी है, और pakistan army कह रही है कि इंडिया के सिरसा से उड़ती हुई Missile Missile यहाँ तक आई है। इस बात पर भी काफ़ी सारे सवाल उठते हैं। थर्ड थिंग, अगर कोई Missile Pakistan की सीमा में घुस रही है दूसरे किसी देश से, तो Pakistan को उसको पता लगना चाहिए था तभी के तभी। उनका जो रडार का पूरा का पूरा सिस्टम है, Pakistan का जो सिक्योरिटी का सिस्टम है, उनको तभी पता होना चाहिए कि एक Missile घुस रही है Pakistan के अंदर। और दोस्तों Pakistan का जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसको तभी उस Missile को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए था, ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो शक ये जाता है कि Pakistan खुद ही अपना Missile टेस्ट कर रहा होगा और खुद ही अपनी ज़मीन पर उसने फोड़ दिया होगा, ये भी हो सकता है। तभी उसके रडार में कुछ नहीं आया, ठीक है, तभी वो उल्टे सीधे बयान दे रही है कि सिरसा से उड़ा था, उनके लोग कह रहे प्लेन आया था, किसी को कुछ आइडिया नहीं है कहाँ से क्या आया था। ये भी हो सकता है Pakistan खुद वहाँ पे टेस्ट कर रही हो, उड़ते हुए मिसफायर हुआ और अपनी ज़मीन में वो गिर गया हो, ये भी हो सकता है, क्योंकि इंडिया से भी कोई बयान नहीं आया है और ऐसा कभी हुआ भी नहीं है। इतने सालों में जब हमारे पास इतनी इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी थी भी नहीं, फिर भी हम 124 किलोमीटर दूर Missile नहीं वो करते थे फायर की Pakistan में जाके गिर जाए वो Missile. तो आज तो इतनी शानदार टेक्नोलॉजी हमारे पास, आज आज कैसे ये भूल हो सकती है, मेरे को तो समझ नहीं आ रहा। और दोस्तों ये रूल भी है इंडिया Pakistan के बीच कि अगर Missile टेस्टिंग हो रही है तो ऐसे सेट किया जाता है कि वो दूसरे के बॉर्डर के 40 किलोमीटर पार नहीं कर पाए, पर ये तो 124 किलोमीटर पार हो गई है। तो इंडिया इतनी बड़ी गलती तो मेरे ख्याल से कर नहीं सकता कि वो सीधा 124 किलोमीटर पार भेज दे, Pakistan के बॉर्डर के 124 किलोमीटर पार कोई Missile भेज दे और अभी तक कोई बयान ना अभी तक कोई बयान ना आया हो। जब Pakistan की आर्मी बयान दे चुकी है तो इंडिया का कोई बयान ना आया हो, ऐसा तो नहीं हो सकता। और दोस्तों pakistan army का भी बयान एक दिन बाद आया, मतलब वो एक दिन पूरा चौबीस घंटा ढूंढ रहे थे भाई ये Missile कहाँ से आया, या फिर वो कुछ बैकअप प्लान बना रहे थे कि अब हमको जवाब क्या देना है, कुछ ना कुछ तो आरोप लगाना ही है कि चलो इंडिया पे लगा देते हैं। और वैसे भी अभी इमरान खान की जो कुर्सी है ख़तरे में है थोड़ी, वहाँ के लोग ज़्यादा पसंद कर नहीं रहे इमरान खान को। तो जो pakistan army है वो अभी मिलजुल के लग चुकी है पूरी तरीके से, भाई इमरान खान की कुर्सी बचाई जाए तो सारा आरोप लगा दो इंडिया पे, कुछ भी होता है तो, और लोग थोड़े खुश हो जाएंगे कि हमने देखो हमने इंडिया के ऊपर आरोप लगा दिया, अब इंडिया पे एक्शन होगा, अब ये होगा। आ, pakistan army के चीफ ने कहा है अब पाला बॉल फेंक दिया हमने इंडिया के ऊपर, अब जवाब देना है इंडिया को इसका। देखते दोस्तों, इसका भी हम लोग वेट कर लेते हैं कि इंडिया की तरफ से क्या जवाब आता है, उसका भी वीडियो मैं आपको बनाऊंगा। आपको क्या लगता है कि Missile सही में इंडिया से गई होगी या पाकिस्तानी खुद ने अपने ही ज़मीन पे बम फोड़ दिया होगा? आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। जय हिंद।